Hi everyone, bpsc Utkarsh के इस प्लेटफॉर्म पे मैं रवनीत कौर आप सबका welcome करती हूँ। तो देखिए, आज का ये जो सेशन है, लेक्चर है, ये बहुत क्रूशियल होने वाला है क्योंकि इसमें हम बहुत सारे स्टूडेंट्स का जो एक कॉमन कंसर्न रहता है उसको एड्रेस करेंगे। और वो कॉमन कंसर्न किस टॉपिक से रिलेटेड होता है आपका Current Affairs से। सबसे बड़ा मुद्दा BPSC के अंदर रहता है तैयारी करते टाइम कि Current Affairs को कैसे प्रिपेयर करें, कैसे आपको करंट अफेयर कौन-कौन से सोर्सेज से पढ़ना है, कैसे इफेक्टिवली आपके एग्जाम में वो यूज़ हो पाएगा, कौन से Current Affairs आपको छोड़ने हैं, कौन से पढ़ने हैं, तो रेलेवेंट और इररेलेवेंट Current Affairs के बीच में डिफरेंस कैसे करना है, ये सब सारी की सारी क्वेरीज आज आपकी क्लियर हो जाएंगी जब हम ये सेशन लेंगे। तो शुरू करते हैं इस सेशन को और सबसे पहले ये देखेंगे कि अप्रोच जो है Current Affairs के लिए वो क्या होनी चाहिए आपकी जब आप BPSC की तैयारी कर रहे हैं। अब before going to the approach part, current affair का रेलेवेंस क्या है ये भी पता होना चाहिए। देखिए, ये जो चार्ट है BPSC एग्जाम का, इसमें सब्जेक्ट वाइज वेटेज का एनालिसिस दिया हुआ है। यहाँ पे प्लीज करेक्ट कर लीजिएगा, वेटेज आएगा। तो वेटेज का एनालिसिस दिया हुआ है कि हर एक सब्जेक्ट का वेटेज कितना रहता है BPSC के एग्जाम में। आप नंबर ऑफ क्वेश्चंस देख सकते हैं, हम 68th BPSC ही ले लेते हैं। नंबर ऑफ क्वेश्चंस सबसे ज़्यादा आपके Current Affairs से ही आए हुए हैं, 35 क्वेश्चन आए हुए हैं अप्रॉक्सीमेटली। फिर 67th BPSC जो था उसमें 20 क्वेश्चन आए हुए थे। 66th BPSC में भी लगभग 30 से ज़्यादा क्वेश्चन आए हुए थे। तो इससे ये क्लियर हो जाता है कि 30 के आसपास तो आप मान के चलिए कि Current Affairs से आपके क्वेश्चन आते हैं। तो जिस पर्टिकुलर टॉपिक का इतना बड़ा रेलेवेंस है, इतने ज़्यादा मार्क्स का वेटेज जो कैरी करता है, उसके लिए आपको वरी नहीं रखनी है, चिंता नहीं रखनी है। इसीलिए ये वाला लेक्चर जो है वो आपके लिए बनाया गया है ताकि आप चिंता मुक्त हो जाएं। तो करंट अफेयर का वेटेज हमने यहाँ से देख लिया। अब हम देखेंगे टॉपिक्स या फिर Current Affairs के कौन-कौन से पोर्शंस इंपॉर्टेंट होते हैं। तो आप सबको पता है कि प्रीलिम्स, मेंस और फिर आपका पर्सनैलिटी टेस्ट, ये तीन स्टेजेस होती हैं। तीनों ही स्टेजेस में Current Affairs का रेलेवेंस होता है, पर इसका रेलेवेंस का जो मेथड है ना वो बदल जाता है थोड़ा, यानी कि आप करंट अफेयर को फिट कैसे करेंगे हर एक स्टेज पे ये बदल जाएगा। ये फिट करने वाली जो चीज़ है ना ये आपको सीखनी होगी। देखिए, प्रीलिम्स के लिए जो Current Affairs आपको पढ़ना है वो maximum time objective kind of current affair होता है, जिसमें कई बार कुछ फैक्चुअल इन्फॉर्मेशन होती है जो आपको याद रखनी होती है, किसी का अपॉइंटमेंट हो गया, डेथ हो गई, ये सब चीज़ें, ये कंप्लीट फैक्चुअल होता है। और बहुत बार कुछ ऐसे पॉइंट्स होते हैं प्रीलिम्स के Current Affairs के जो कि रेलेवेंट नहीं होते हैं जब आप मेंस में आंसर राइटिंग करते हैं, लेकिन अगर आपने हॉलिस्टिक और इंटीग्रेटेड मैनर में पढ़ लिया करंट अफेयर को, तब आप प्रीलिम्स और मेंस के पॉइंट्स जो हैं Current Affairs के उनको पढ़ते टाइम ही डिफ्रेंशिएट कर पाएंगे। तो आपको अगर नोट मेकिंग करनी है, which means आप अपने नोट्स बनाना चाहते हैं Current Affairs के, तो आप उसको ऐसे बना सकते हैं कि अपनी नोटबुक में एक कॉमन टॉपिक ले लीजिए। मैं आपको एग्जाम्पल से बताती हूँ। जैसे कि इंडिया ने रिपब्लिक डे पे इजिप्ट के हेड को क्या किया था, इनवाइट किया था। इस बार रिपब्लिक डे पे इजिप्ट के हेड को हमने इनवाइट किया था क्योंकि इजिप्ट के साथ हमारे रिलेशनशिप को काफ़ी साल हो चुके हैं। तो वो साल जो रिलेशनशिप था, बॉन्ड था, उसे हम सेलिब्रेट करने के लिए भी उनका इनविटेशन हमने लिया था, मतलब उनको इनवाइट किया था। तो ये जो इंडिया ने इनवाइट किया इजिप्ट के लीडर को रिपब्लिक डे पे, ये करंट अफेयर आपका प्रीलिम्स में डायरेक्टली इंपॉर्टेंट है। पूछा जा सकता है कि इस बार रिपब्लिक डे में कौन से कंट्री के गेस्ट आए थे, तब आपको पता होना चाहिए इजिप्ट। तो जब आप नोट्स बनाएंगे, फॉर एग्जाम्पल इसी न्यूज़ का आपको नोट्स बनाना है, इसमें आप सोचिए प्रीलिम्स का पॉइंट आप लिखेंगे, आप सेंट्रलाइज कर लीजिए, लाइन मार लीजिए सेंटर में अपनी नोटबुक के अंदर, यहाँ पे इसको हेडिंग दे दीजिए टॉपिक को, जो कि एक कॉमन टॉपिक है। इस साइड प्रीलिम्स का पॉइंट लिख दीजिए, इस साइड मेंस का पॉइंट लिख दीजिए। प्रीलिम्स का पॉइंट क्या लिखेंगे, सीधा सीधा कि कौन से कंट्री के ये हेड जो थे वो रिपब्लिक डे पे गेस्ट के तौर पे आए थे। और फिर प्रीलिम्स में क्या लिखेंगे आप, इनका नाम भी लिखेंगे जो इजिप्ट के लीडर हैं जो इनवाइट हुए थे, क्योंकि ये नाम के तौर पे भी पूछा जा सकता है एमसीक्यू में। मेंस के लिए यहाँ पे क्या लिखेंगे, क्योंकि इस न्यूज़ में ये भी पता होना चाहिए ना कि मेंस में क्या आ सकता है। इसमें मेंस में ये वाली न्यूज़ तभी रेलेवेंट होगी जब आप बात करेंगे उस क्वेश्चन पे जो कि इजिप्ट के रिलेशनशिप के ऊपर आया हुआ क्वेश्चन होगा। अगर मेंस में ये क्वेश्चन आया कि इंडिया इजिप्ट के रिलेशनशिप, बायलैटरल रिलेशनशिप किस तरीके से ग्रो हुए हैं या विकसित हुए हैं, इस पे चर्चा कीजिए, तब आप ये वाला जो पॉइंट है ना कि इंडिया ने इनवाइट किया इजिप्ट के लीडर को, ये आप मेंस की आंसर राइटिंग में यूज कर सकते हैं। तो यहाँ पे बस आप लिख देंगे मेंस का जब पॉइंट डालेंगे कि इससे हमारा टाई जो है वो मजबूत होने के लिए हमने ये इनविटेशन दिया था क्योंकि इंडिया अच्छा बॉन्ड शेयर करता है। साथ में आप यहाँ पे फिर छोटे से पॉइंटर्स बना लेंगे इंडिया और इजिप्ट के रिलेशनशिप की हिस्ट्री के, कि कैसे रिलेशनशिप स्टार्ट हुआ, किन किन सेक्टर्स में रिलेशनशिप हुआ है इंडिया इजिप्ट का, किन किन रिलेशनशिप में हुआ है, जैसे डिफेंस में है रिलेशनशिप, क्योंकि बहुत सारी डिफेंस एक्सरसाइज इंडिया इजिप्ट के साथ कंडक्ट करता है। फिर उसके बाद हमारा रिलेशनशिप जो है स्ट्रेटेजिक है, फिर उसके बाद हमारा रिलेशनशिप पॉलिटिकल है, इकोनॉमिकल है, कल्चरल भी है। जो इजिप्ट की सिविलाइजेशन है वो भी बहुत पुरानी थी, इंडिया की भी इंडस सिविलाइजेशन बहुत पुरानी थी। तो इस तरीके के फॉर्डर पॉइंट आप मेंस में लिख लेंगे। अब मैं आपको ये चीज़ क्लियर कर दूं कि ऐसा नहीं है कि आपको हर एक कंट्री का इंडिया के साथ जो रिलेशनशिप चल रहा है उसके ऐसे नोट्स बनाने बैठने हैं, ये नहीं करना। इसीलिए मैं कह रही हूँ करंट अफेयर में जो चीज़ चल रही है बस उसी के कॉन्टेक्स्ट में जाते हुए प्रीलिम्स और मेंस के पॉइंट अलग अलग करते जाने हैं। इससे आपको क्लियर हो जाएगा कि इंडिया इजिप्ट का रिलेशनशिप इस साल लगातार न्यूज़ में चल रहा था, तो हो सकता है इससे मेंस से भी क्वेश्चन आ जाए, तब आप ये मेंस में ये फॉर्डर पॉइंट इन दोनों के रिलेशनशिप के तैयार कर लेंगे। इस तरीके से आपको अपनी नोटबुक में ये चीज़ करनी है। यहाँ से हमें रेलेवेंस पता लग गया, अप्रोच समझ में आई कि किस तरीके से नोट मेकिंग में वो अप्रोच अप्लाई करेंगे।
तो जैसे मैंने आपको बताया प्रीलिम्स और मेंस में इंटीग्रेट किया जा सकता है पॉइंट्स को, बस आपको पता होना चाहिए कि प्रीलिम्स में कौन सा ज़्यादा रेलेवेंट पॉइंट है, मेंस में कौन सा रेलेवेंट पॉइंट है। उसके बाद रही बात पर्सनैलिटी टेस्ट की, तो ये मत सोचिएगा कि पर्सनैलिटी टेस्ट के टाइम पे आपको नॉलेज या इन्फॉर्मेशन नहीं भी होगी तो चल जाएगा। पर्सनैलिटी टेस्ट में भी current affair important role play करता है, क्योंकि करंट अफेयर एक्चुअल में पढ़ने वाली कोई चीज़ से भी ज़्यादा क्या है, आपका इंटरेस्ट है। मतलब अगर आपको जानने में आसपास आपके क्या हो रहा है, दुनिया में क्या हो रहा है, इसमें रुचि है, तो ये एक एरिया ऑफ इंटरेस्ट होता है जो कि पर्सनैलिटी टेस्ट में आपको एक प्लस पॉइंट दे जाता है। तो तीनों में ही आपका ये रेलेवेंट रेलेवेंट साबित होगा। अब मैं आपको थोड़ा एंगल बताती हूँ कि किस तरीके से प्रीलिम्स के लिए आप टॉपिक्स डिसाइड करेंगे कि कहाँ से करंट अफेयर पढ़ना है, किस पर्टिकुलर टॉपिक पे इंपॉर्टेंट होगा, किस पे नहीं होगा। सबसे पहला है नेशनल। नेशनल Current Affairs आपका डेफिनेटली इंपॉर्टेंट है। देखिए, जो नेशन लेवल पे हमारे न्यूज़ चलती हैं, हमारे देश में जो भी चीज़ें चल रही हैं, वो सब हमारे लिए रेलेवेंट साबित होती हैं। जैसे कि केशवानंद भारती केस, केशवानंद जी की जब डेथ हुई थी तो ये न्यूज़ न्यूज़ में बहुत चल रहे थे कि केशवानंद भारती केस में जो जजमेंट आया था फोर्टी सेकेंड अमेंडमेंट 1976 का, जिसमें बेसिक स्ट्रक्चर ऑफ कॉन्स्टिट्यूशन को डिफाइन कर दिया गया था, तो ये तब न्यूज़ में इसलिए चला था क्योंकि इनकी डेथ हो गई थी। तो नेशनल लेवल पे इस तरीके से न्यूज़ जो है कोई भी अगर लगातार चल रही है वो आपके लिए रेलेवेंट रेलेवेंट हो जाती है। जैसे गवर्नमेंट ने कोई नई स्कीम लॉन्च कर दी, किसी पुरानी स्कीम का नया वर्जन लॉन्च कर दिया। फॉर एग्जांपल गवर्नमेंट ने युवा स्कीम का सेकेंड वर्जन लॉन्च किया है, उड़ान की स्कीम का फिफ्थ वर्जन 5.0 लॉन्च कर दिया है। तो ये स्कीम्स जो है नेशनल लेवल की, ये बहुत इंपॉर्टेंट है। नेशनल लेवल पे ये भी इंपॉर्टेंट है कि किस तरीके से हमारा जो प्रशासन है, हमारा जो पॉलिटिकल सिस्टम है, हमारा जो इकोनॉमिकल सिस्टम है वो ग्रो कर रहा है। इकोनॉमिकल सिस्टम में हम क्या स्टडी करेंगे कि मॉनेटरी पॉलिसी में क्या चेंजेस आए हैं। अगर बहुत ज़्यादा रेलेवेंट न्यूज़ साबित हो रही है कि मॉनेटरी पॉलिसी कमेटी ने कोई रिकमेंडेशन दिया है, इन्फ्लेशन के बारे में कोई बात कर रही है कर ली है, इकोनॉमिक सेक्टर में टेक्सटाइल सेक्टर में सरकार कोई स्कीम लेके आई है जैसे पीएम मित्रा स्कीम, तो ये सब नेशनल के अंडर आएंगे आपके पॉइंट्स। फिर आपका पॉलिटिकल कंसिडरेशन देखा जाए तो आपको पता होगा राहुल गांधी जी को जब बर्खास्त कर दिया गया था एमपी के उससे पोस्ट से, ठीक है, वो किस कॉन्स्टिट्यूशनल आर्टिकल के अंडर ये बर्खास्त किया जाता है, क्या क्या कन्विक्शन लगते हैं, ये सब चीज़ें आपकी नेशनल लेवल के करंट अफेयर की होगी। तो मैं आपको ये बताऊं, नेशनल लेवल पे जब आपको करंट अफेयर पढ़ना है, पॉलिटिकल, सोशल, इकोनॉमिकल और और आपका कल्चरल, ये तीन चार फैक्टर पे बांट लीजिएगा। यहाँ मैं आपको लिख देती हूँ।
ये देखिए इसमें आप कर लीजिएगा सब सब कैटेगरी में पॉलिटिकल आ जाएगा, फिर आपका इकोनॉमिकल आ जाएगा। मैं एग्जांपल्स आपको इसके दे चुकी हूँ, आप चाहें तो एग्जांपल्स आगे लिख सकते हैं। पॉलिटिकल में जैसे क्रिमिनलाइजेशन ऑफ पॉलिटिक्स न्यूज़ में था, डिफेमेशन के केसेस होते हैं वो न्यूज़ में होते हैं, ठीक है, वो सारी चीज़ें आपको यहाँ लिखनी है। किसी एमपी का डिस्क्वालिफिकेशन होना कैसे होता है, उसका प्रोसीजर, ये सब स्टैटिक बुक से, बुक से फिर आपको प्रिपेयर करना है क्योंकि करंट अफेयर में चल रहा था। तो करंट अफेयर कुछ अलग नहीं है, बस स्टैटिक में लिंक होता है। और बात यह है कि अगर वो न्यूज़ में चीज़ चल रही है ना तो उसको स्टैटिक से जोड़ते हुए पढ़ते चलना है, क्योंकि फिर आप बाद में ये नहीं सोचेंगे कि ये तो स्टैटिक से आई हुई चीज़ है, ये करंट अफेयर कैसे हुआ। वो स्टैटिक्स में, में भी जाके इसीलिए पूछी गई है क्योंकि करंट अफेयर में वो चीज़ लगातार चल रही थी, ठीक है। उसके बाद आप इसको बांट लीजिए कल्चरल में। कल्चरल में क्या आएगा, जैसे कोई रिसेंट कल्चर की डिस्कवरी की गई है, ठीक है, मतलब कुछ एक्सकवेशन किया गया है। जैसे कल्चरल में राखीगढ़ी हरियाणा की सबसे बड़ी साइट डिक्लेयर हुई है और इंडस वैली सिविलाइजेशन में भी कहा जा रहा है कि शायद ये सबसे पुरानी साइट है, तो ये कल्चरल न्यूज़ होगी। उसके बाद देखा जाए तो यूनेस्को ने अगर इंडिया से वर्ल्ड हेरिटेज साइट में कोई नए वर्ल्ड हेरिटेज साइट चुने हैं इंडिया से ही, उनके नाम आपको पता होना चाहिए, वो भी सब नेशनल में हो गया। उसके बाद आपका आता है सोशल। सोशल में क्या आ जाएगा, गवर्नमेंट जो स्कीम्स चलाई हैं वो सब, सोशल सिक्योरिटी बेनिफिट्स के लिए जो भी स्कीम्स चलती हैं वो सोशल के अंडर आ जाएगा। तो ये चारों पार्ट में हमारा करंट अफेयर जो है नेशनल का वो बट गया, ठीक है। उसके बाद आएगा आपका international current affair. International current affair में क्या क्या इंपॉर्टेंट होता है उसका सब कंपोनेंट देख लेते हैं। तो इंटरनेशनल करंट अफेयर में आपका क्या आ सकता है, सबसे पहले तो आपकी रिपोर्ट्स एंड इंडेक्स, कोई बहुत रेलेवेंट रिपोर्ट और इंडेक्स आया है, जैसे कि ग्लोबल हंगर इंडेक्स, उसमें इंडिया का रैंक आया है, फिर डब्ल्यू ई एफ का जेंडर इनइक्वालिटी इंडेक्स हो गया। ये सब famous famous reports and index जो हैं इनमें आपको इंडिया की रैंकिंग जो है वो ध्यान रखनी है और रिपोर्ट्स कौन जारी करता है वो ध्यान रखना है। फिर इंटरनेशनल लेवल में आपको ध्यान रखने हैं कि इंडिया के किस कंट्री के साथ रिलेशनशिप जो है वो बहुत साल पुराने हो चुके हैं। जैसे कि किसी कंट्री के साथ हमारे रिलेशनशिप का हो सकता है हम फिफ्टियथ एनिवर्सरी सेलिब्रेट कर रहे हों, सेवेंटी फिफ्थ एनिवर्सरी सेलिब्रेट कर रहे हों, इस तरीके से। फिर इंटरनेशनल लेवल पे जो ऑर्गेनाइजेशन है आपकी, यूनेस्को हो गया, यूनाइटेड नेशन की different organisation, W H O, W T O, ये सब जो रिपोर्ट्स निकालती हैं इंपॉर्टेंट, वो आपको ध्यान में रखनी है। साथ ही साथ आपको इन रिपोर्ट्स के आ, मतलब थोड़े बहुत डाटा ध्यान रखने हैं इंडिया के स्पेसिफिक स्पेसिफिक में कि इंडिया के बारे में ये सारी रिपोर्ट्स जो हैं वो क्या कहने की कोशिश कर रही हैं। फिर इंटरनेशनल लेवल में ही अगर आप चाहें तो किसी पर्टिकुलर कंट्री में अगर प्राइम मिनिस्टर के द्वारा या प्रेसिडेंट के द्वारा विजिट किया गया है तो वहाँ की जो प्रेसिडेंट हैं या प्राइम मिनिस्टर हैं उस रिस्पेक्टिव कंट्री के, वो आपको नाम के थ्रू पता होने चाहिए, क्योंकि कई बार ये छोटा करंट अफेयर पूछ लिया गया तो आप इसको इग्नोर मत करिएगा, बस रीड कर देना है एक बार, ठीक है। उसके बाद आते हैं खेलों में।
स्पोर्ट्स में बात की जाए तो स्पोर्ट्स में डिफरेंट स्कीम्स क्या चलाई जा रही हैं वो आपको पता होनी चाहिए। स्पोर्ट्स में कौन कौन से खिलाड़ी इंडिया में अलग अलग जगह पे जाके इंटरनेशनल लेवल पे पदक जीते हुए हैं, मेडल्स जीते हैं, वो आपको पता होना चाहिए, ठीक है। और ख़ास करके अगर इंडिया के खिलाड़ियों के द्वारा फर्स्ट टाइम कहीं पे गोल्ड जीता गया है इंटरनेशनल लेवल पे या नेशनल लेवल पे, वो पता होना चाहिए। विमेन की अचीवमेंट्स पता होनी चाहिए खास करके। और अगर क्योंकि विमेन जो हैं वो आजकल बहुत सारी अलग अलग कैटेगरीज में खेलों के काम कर रही हैं और अच्छा परफॉर्म कर रही हैं, तो उनके नाम अगर उन्होंने कहीं पे जाके गोल्ड मेडल जीता है, इंटरनेशनल लेवल पे इंडिया को प्राउड फील करवाया है, वो पता होना चाहिए, ठीक है। उसके बाद पर्सन इन न्यूज़ जो है, इसमें आप क्या कर सकते हैं, इंपॉर्टेंट पर्सनैलिटीज़ जो न्यूज़ में चल रही हैं, जैसे कि किसी को नोबेल प्राइज़ मिल गया, फिर उसके बाद से आ, किसी को आ, मान के चलिए नैनसेन अवार्ड मिला है, यूनेस्को पीस प्राइज़ मिला है, ये सब अवार्ड जिन पर्सनैलिटीज़ को मिले हैं वो पर्सन इन न्यूज़ हो जाएंगे। प्लस किसी की डेथ हो गई है, किसी का अपॉइंटमेंट हुआ है, जैसे कि नए चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया कोई अपॉइंट किए गए हैं और हमारे कौन से नंबर के हैं वो, मतलब कौन से नंबर की चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया का अपॉइंटमेंट हुआ है, ये सब पर्सन इन न्यूज़ में आ जाएगा। क्योंकि वैसे तो आप नहीं याद रखते ना कि चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया कौन है हमारे कंट्री के, भूल जाते हैं कई बार, पर अगर उनका उसी साल अपॉइंटमेंट हुआ है जिस साल आप पेपर दे रहे हैं, तो वो आपको पता होना चाहिए कि उनका नाम क्या है, वो कौन से नंबर के सीजेआई बने हैं और उन्होंने किनको सक्सीड किया है, मतलब उनसे पहले कौन थे उस पद पे, ये सब चीज़ें आपको पता होनी चाहिए क्योंकि वो न्यूज़ में चलने वाली पर्सनैलिटीज़ हैं, ठीक है। उसके बाद प्लेसेस इन न्यूज़ की बात की जाए तो प्लेसेस इन न्यूज़ में जो भी इंपॉर्टेंट इंडिया के प्लेसेस हैं लगातार वो न्यूज़ में चलेंगे, वो आपके इन सब में कवर हो जाएंगे, नेशनल में, पर्सन इन न्यूज़ में। जैसे मान के चलिए यूनेस्को ने वर्ल्ड हेरिटेज साइट में इंडिया के द्वारा कुछ तीन प्लेसेस को नॉमिनेट कर दिया, वो तीनों क्या हो गए फिर प्लेसेस इन न्यूज़ हो गए। इंटरनेशनल लेवल पे किसी जगह पे वॉर चल रहा है, रशिया यूक्रेन के बीच जैसे कन्फ्लिक्ट चल रहा है किसी पर्टिकुलर एरिया को लेके, वो एरिया बार बार न्यूज़ में है, तो इंटरनेशनल लेवल पे वो सारे जो टॉपिक्स हैं जब आप वो पढ़ेंगे तो आपका फिर से प्लेसेस कवर हो गया। तो प्लेसेस इन न्यूज़ आपका नेशनल इंटरनेशनल इसमें क्लब हो जाएगा जब आप पढ़ेंगे, ठीक है। पर पढ़ते टाइम यहाँ पे फिर ध्यान क्या रख लेना है कि प्लेसेस इन न्यूज़ आइडेंटिफाई करते जाने हैं मैप के ऊपर, क्योंकि देखिए अगर आप सिर्फ याद रखेंगे ना उससे नहीं बात बनेगी, आपको अपना एटलस या मैप उठाना है, वहाँ पे उसका लोकेशन देख लेना है, उसके बाद भले बंद कर दीजिए, या फिर गूगल गूगल पे आप इमेज चेक करके देख सकते हैं, क्योंकि हो सकता है जो भी प्लेस न्यूज़ में चल रहा हो उसके आपको नेबरिंग कंट्रीज पूछ लिए जाएं या फिर कोई समुद्र पूछ लिया जाए जिससे वो कंट्री का बॉर्डर लग रहा है। तो ये प्लेसेस इन न्यूज़ आपको इस तरीके से तैयार करना है। उसके बाद Bihar specific news, Bihar specific news में बिहार गवर्नमेंट अगर कोई नई स्कीम लेके आई है वो बहुत इंपॉर्टेंट है, किस साल में लाई गई है वो बहुत इंपॉर्टेंट है। बिहार स्पेसिफिक कोई पर्सनैलिटी है।
जिसको कि अवार्ड मिला है, for example Padma award, Padmashri, Padma Bhushan, ये सब मिला है, वो बहुत इंपॉर्टेंट है। या फिर और भी साहित्य अवार्ड मिले हैं साहित्य अकेडमी के द्वारा, तो वो सारी पर्सनैलिटीज बिहार स्पेसिफिक न्यूज़ में भी आ जाएंगी। बिहार स्पेसिफिक न्यूज़ को भी आप बांट दीजिए, इसमें आपकी पर्सनैलिटीज जो न्यूज़ में चल रही हैं वो आएंगी, फिर कौन सी खेलों में बिहार के खिलाड़ी अच्छा कर रहे हैं, कौन से वो खिलाड़ी हैं, क्या वो जीत के लाए हैं, वो सब आ जाएगा। उसके बाद आपका आ जाएगा बिहार गवर्नमेंट के द्वारा लॉन्च की हुई डिफरेंट स्कीम्स कौन सी हैं, कौन कौन से एरियाज में वो वाली स्कीम्स जो हैं वो कवर की जा रही हैं। उसके बाद आपका क्या आ जाएगा कि बिहार में किस तरीके से स्कीम्स के अलावा नए नए प्लेसेस पे कोई न्यू इस्टेब्लिशमेंट किए गए हैं। जैसे मान के चलिए एक रबर डैम जो है वो फाल्गु रिवर पे बिहार की गवर्नमेंट बना रही है, वो सबसे लंबा हो जाएगा रबर डैम। तो वो सारी चीज़ें कि कौन से प्लेसेस पे कौन कौन सी नई नई इस्टेब्लिशमेंट, नया नया विकास इंफ्रास्ट्रक्चर का किया जा रहा है और उसमें अभी तक बिहार सबसे नंबर वन पे रहा है। फिर इसी में आएगा बिहार स्पेसिफिक न्यूज़ में रैंकिंग्स। जैसे आपने रैंकिंग पढ़ी ना किसी डिफरेंट रिपोर्ट्स की रैंकिंग, इसमें नेशनल लेवल की रिपोर्ट ही आएंगी। यहाँ नेशनल पे आप रैंकिंग वाला पोर्शन भी डाल दीजिए कि नीति आयोग ने मान के चलिए कोई रिपोर्ट निकाल दी है और उसके बाद नेशनल लेवल पे कुछ और रिपोर्ट्स निकली हैं जिसमें अलग अलग स्टेट्स को देखा गया है कैसे वो परफॉर्म कर रहे हैं और उनको रैंकिंग दी गई है। तो जब आप नेशनल लेवल पे रैंकिंग पढ़ेंगे ना डिफरेंट रिपोर्ट्स की, निकाली गई रिपोर्ट्स की, तो हर एक में आप बिहार का जो प्लेस है ना वो आइडेंटिफाई करके रखिएगा। तो यहाँ पे बिहार स्पेसिफिक में आपको वो रैंकिंग अलग से नहीं पढ़नी पड़ेगी। जैसे कि स्वच्छता सम्मान है या फिर स्वच्छता का पखवाड़ा हुआ था, उसमें बिहार का कौन सा प्लेस कौन से नंबर पे रहा, ये छोटी छोटी चीज़ें बिहार स्पेसिफिक होंगी। पर आप नेशनल लेवल का पढ़ते टाइम ही अगर उनको नोटिफाई कर लेंगे वहीं पे कि बिहार का इसमें ये रैंक था, बिहार ने ऐसा परफॉर्म किया, तो बिहार स्पेसिफिक न्यूज़ में आपको वो अलग से नहीं करना पड़ेगा। तो इस तरीके से प्रीलिम्स के टॉपिक्स की कैटेगरी को आप यहाँ पे बांट सकते हैं। उसके बाद टाइप्स ऑफ क्वेश्चन ऐसे आते हैं आपके, मतलब करंट अफेयर में सीधे सीधे ऐसे क्वेश्चंस पूछे जाते हैं, जैसे कि परम कामरूपा सुपर कंप्यूटर आपका का, कौन से आईआईटी के द्वारा, कौन से आईआईटी में प्रेसिडेंट के द्वारा इनॉग्रेट हुआ, ठीक है। तो ये क्या हो गया कि प्लेस था एक न्यूज में, है ना, और फिर एक इस्टेब्लिशमेंट किया है हमने, तो इसलिए आपको ये पता होना चाहिए। फिर उसके बाद है कि कौन सा एनिमल जो है उसको फसाई के द्वारा अप्रूवल दिया गया है, ठीक है, ये भी न्यूज़ में था, इसीलिए उस एनिमल को पूछा गया है। अब इसका मतलब ये नहीं है कि हर एक एनिमल को हम पढ़ते बैठ जाएंगे, जो न्यूज़ में है बस उसको ध्यान में रखते हुए चलना है। फिर उसके बाद एयरफोर्स डे के बारे में पूछ लिया गया है, और ये उसके ऊपर क्वेश्चन था क्योंकि उस साल एयरफोर्स का डे जो है, दिवस जो है वो सेलिब्रेट किया गया था। देखिए डेट भी मेंशन की गई है कि आठ अक्टूबर को हमने मनाया था। अगली बार हो सकता है क्वेश्चन आ जाए कि किस दिन को मनाते हैं, कौन से दिन ऑफ अक्टूबर को मनाते हैं, तो आठ अक्टूबर आंसर होगा। तो इस तरीके से आपको दिन जो है, इंपॉर्टेंट डेज, उसके थीम्स, ये सब नेशनल में कवर करते हुए चलने हैं, ठीक है। ये बहुत स्टैटिक और बहुत फैक्चुअल हैं, जैसे कि इंपॉर्टेंट डेज हो गए, उनके थीम्स हो गए, प्लेसेस हो गए, पर आपको ये प्रीलिम्स के कॉन्टेक्स्ट में याद रखने पड़ेंगे। अब बात करते हैं मेन्स की।
देखिए मेंस के लिए भी सोर्सेज जो हैं और प्रीलिम्स के लिए भी जो सोर्सेज हैं वो आपके सेम रहेंगे, पर मेंस के थोड़े सोर्सेज ज़्यादा हैं और उनको अलग तरीके से पढ़ना होता है। सबसे पहले हम बात कर लेते हैं कि मेंस में आप क्या क्या पढ़ेंगे, सोर्सेज किन किन सोर्सेज को आप फॉलो करेंगे। न्यूज़पेपर जैसे कि द हिंदू, इंडियन एक्सप्रेस, जो भी आपकी इच्छा का न्यूज़पेपर हो, प्रीलिम्स का भी करंट अफेयर इसी से निकल जाएगा न्यूज़पेपर से। प्लस आपको एक बिहार स्पेसिफिक कोई भी न्यूज़पेपर जो है वो आपको पढ़ लेना है। अगर आप हिंदी में पढ़ना चाहते हैं तो आप दैनिक जागरण संस्करण वगैरह जो है वो फॉलो कर सकते हैं। तो ये जो न्यूज़पेपर्स हैं इसमें एक आपका नेशनल लेवल की न्यूज़ कवर करने वाला, प्लस एक आप स्टेट का कोई भी न्यूज़पेपर पढ़ सकते हैं जिसमें रेलेवेंट न्यूज़ आपको लगती हैं। पर ये है कि न्यूज़पेपर ज़्यादा मत चुनिएगा कि दिन में चार चार न्यूज़पेपर पढ़ रहे हैं क्योंकि करंट अफेयर के पैंतीस क्वेश्चन आ रहे हैं। इसके लिए आपको चिंता नहीं करनी है। ऑलरेडी चैनल पे मैं हूँ, वो करंट अफेयर जो रेलेवेंट होगा वो मैं आपको करवाती चलूँगी। पर आप अपने एंड से कुछ एफर्ट करना चाहते हैं तो न्यूज़पेपर रीडिंग की हैबिट आपको इसलिए डालनी है क्योंकि न्यूज़पेपर पढ़ने से आपको पता लगता है कि मेंस में किस तरीके से लिखना है चीज़ों को, क्योंकि न्यूज़पेपर में कोई एडिटोरियल भी अगर दिया होता है तो वो इतना कंसाइज और इतना छोटा करके दिया होता है कि उसमें छोटे से ही स्पेस में बहुत सारी इंफॉर्मेशन दे दी गई होती है। तो आपको वो हैबिट डेवलप करने के लिए जो न्यूज़पेपर है उसको पढ़ना होगा, ठीक है। एडिटोरियल्स उसमें से ज़रूर पढ़िएगा। फिर इंडिया ईयर बुक जो है वो आप चाहें तो जब पेपर पास आने वाला होगा तब आप पढ़ सकते हैं। और इंडिया ईयर बुक में कुछ खास आपको टाइम नहीं लगेगा पढ़ते टाइम, क्योंकि जो आपने साल भर में न्यूज़पेपर्स पढ़े होंगे, करंट अफेयर पढ़ा होगा, वो यहाँ पे आपको कंसाइज मैनर में और कॉम्प्रिहेंसिव मैनर में बस मिल जाएगा, प्लस कुछ एक्स्ट्रा मिलेगा। और क्वेश्चन फ्रेमिंग जब होती है ना, चाहे प्रीलिम्स की चाहे मेंस की, इंडिया ईयर बुक में जो टॉपिक्स आपके होते हैं ना वो डेफिनेटली हाईली रेलेवेंट हो जाते हैं और एग्जाम में उनकी प्रोबेबिलिटी ज़्यादा होती है पूछे जाने की। इकोनॉमिक सर्वे आपको ज़रूर पढ़ना है बिहार का, ठीक है, और फिर कंपेयर करना है उसके डिफरेंट डाटा को नेशनल लेवल के डाटा पे। जैसे बिहार स्टेट की जो जीडीपी है वो नेशनल लेवल की जीडीपी से कितनी ज़्यादा आगे है या कितनी परसेंटेज पीछे है। सर्वे पढ़ते टाइम इस तरीके की चीज़ें ज़्यादा आपको ध्यान रखनी है। सर्वे में लेटेस्ट जो स्कीम्स आई हैं वो ध्यान रखनी होती हैं। कुरुक्षेत्र योजना की आप मैगजीन मेंस के टाइम ही केवल पढ़ेंगे, प्रीलिम्स के लिए नहीं पढ़नी है। और देखिए प्रीलिम्स के लिए आपका केवल न्यूज़पेपर जो है वो मेन सोर्स होगा और इंडिया ईयर बुक हो जाएगी। प्लस साथ में सबसे एंड में प्रतियोगिता दर्पण के जो वॉल्यूम्स आते हैं जिसमें एमसीक्यू दिए होते हैं रिवीजन के लिए, आप वो चाहें तो लगा सकते हैं। और मेंस के लिए यहाँ पे Kurukshetra magazine, economic political weekly, ये मेंस के टाइम पढ़ने वाली चीजें हैं ताकि कॉन्सेप्ट और ज्यादा क्लियर हो जाए लिखने के मामले में। प्रतियोगिता दर्पण की मैगजीन जो है या फिर घटनासार कह लीजिए, ये सब जो है ये आप कब पढ़ेंगे, ईयर के एंड में, चाहे तो एक साथ पढ़ सकते हैं, पर तब जब आपने न्यूज़पेपर रेगुलरली पढ़े हैं और रेगुलरली जो है Current Affairs को बनाते गए हैं अपने नोट्स को। अगर आपने रेगुलरली नहीं पढ़ा तो मंथली लेके इन मैगजीन्स को तैयार करना आपको ज़्यादा बेटर रहेगा, क्योंकि फिर एक जगह पे आप चाहें तो करंट अफेयर पढ़ते पढ़ते एमसीक्यू के पैटर्न में रिवाइज भी कर सकते हैं। बाकी यहाँ पे वीडियोस के थ्रू भी आपका करंट अफेयर होता रहेगा। मंथली कंपाइलेशन जो है वो आप चाहें तो पढ़ सकते हैं, किसी भी क्या बोलते हैं पर्टिकुलर पीआईबी के सोर्स का, जिसमें आपको एक साल की जो न्यूज़ है वो अच्छे से मिल जाए। उसके बाद मेंस में करंट अफेयर कैसे आपका रेलेवेंट साबित होगा, वन नेशन वन इलेक्शन के ऊपर जैसे कि ये क्वेश्चन आया हुआ था। अब ये टर्म स्टैटिक में पॉलिटी में आपने नहीं सुनी होगी, नहीं पढ़ी होगी। ये एक्चुअल में क्वेश्चन इसीलिए आया था क्योंकि इस particular one nation one election के ऊपर बहुत सारे आर्टिकल्स बार बार न्यूज़पेपर में पब्लिश हो रहे थे, बहुत सारे एनालिसिस हुए थे। तो ये जो आपका एक राष्ट्र एक निर्वाचन टॉपिक है, ये आपका करंट अफेयर का टॉपिक था। तो इस तरीके का अगर टॉपिक सीधा सीधा आपका आ गया ना मेंस में, तो आपको करंट अफेयर ही बचा सकता है। इसलिए मेंस के लिए भी करंट अफेयर इंपॉर्टेंट है, प्रीलिम्स के लिए तो इंपॉर्टेंट है ही, ठीक है। तो यहाँ पे आप बस वन नेशन वन इलेक्शन को कैसे समझ सकते थे कि हमारा एक देश है पर हमारे यहाँ पे स्टेट्स के अलग इलेक्शन होते हैं, अलग अलग दिनों पे, मंथ के अलग टाइमिंग्स पे या अलग अलग महीनों पे, पर हमारे यहाँ पे नेशनल लेवल पे जो इलेक्शन होते हैं वो अलग टाइमिंग पे होते हैं। तो यहाँ बात की गई थी कि एक ही टाइमिंग होनी चाहिए जब हमारे नेशनल लेवल के इलेक्शन होंगे और जब हमारे स्टेट लेवल के इलेक्शन होंगे। तो इसके लिए आपको फेवर के पॉइंट देने थे और अगेंस्ट वाले पॉइंट देने थे। तो ये एनालिसिस कब होगा, कब कर पाएंगे आप, जब आप न्यूज़पेपर से एडिटोरियल पढ़ेंगे। इसीलिए मैंने आपको कहा ना कि एडिटोरियल्स को मिस नहीं करना, और ऐसा नहीं है कि न्यूज़पेपर को मिस कर देना है। That's why newspaper is very very important. उसको स्किप मत करिएगा, ये मत सोचिएगा कि न्यूज़पेपर से तो प्रीलिम्स के पॉइंट ही नहीं निकल रहे, मैं क्या करूँगा पढ़ के या करूँगी पढ़ के। ऐसा नहीं है, वो आपको पढ़ना ही होगा क्योंकि एडिटोरियल आपको हेल्प आउट करेगा चीज़ों को एनालाइज करने में, कॉम्प्रिहेंसिव मैनर में, डेप्थ में समझने में, ठीक है। उसके बाद ये देखिए कि रशिया और यूक्रेन के बीच युद्ध हो रहा है, इसका कॉज पूछा गया है, ये कारण आप कैसे बता पाएंगे जब आपने न्यूज़पेपर पढ़ा होगा, क्योंकि ये वॉर चल रहा है, फिर ये न्यूज़पेपर में, ये आपका न्यूज़ में बहुत ज़्यादा चलता रहता है। तो इस वॉर के कॉम्प्रिहेंसिव कारण पूछे गए, इम्पैक्ट पूछे गए, बस इसीलिए क्योंकि वॉर चल रहा था। तो इसलिए मेंस के लिए इस तरीके में क्वेश्चंस फ्रेम होके आते हैं करंट अफेयर से। तो आपको मेंस का करंट अफेयर, इसलिए मैंने कहा था पॉइंटर्स में रेडी रखिएगा और प्रीलिम्स का एक साइड में कर दीजिएगा, ठीक है, जब नोट्स निकालने हैं। सो बस यही था आज के इस लेक्चर के लिए। मैं उम्मीद करती हूँ कि आपके Current Affairs से स्पेसिफिक जो डाउट्स होंगे कि किस, क्या उसका रेलेवेंस है, किस तरीके से उसको कवर करना है डिफरेंट सोर्सेज से, वो आपका क्लियर हो गया होगा। बाकी आपको कोई टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं है। ये मत सोचिएगा कि मैंने आपको सोर्सेज बता दिए तो उसके बाद मैं आपको टाटा बाय बाय करके चली जाऊंगी। मैं यहीं पे हूँ, आपकी कोई भी क्वेरी होगी, कोई भी डाउट होगा, और भी अभी डाउट होगा करंट अफेयर के ऊपर इवन आफ्टर this lecture, तो आप कमेंट सेक्शन में अपना डाउट बेझिझक लिख सकते हैं और वो आपका डाउट जो है वो अगले सेशन में एड्रेस कर दिया जाएगा। और यहाँ पे करंट अफेयर आपका रेगुलर जल्द ही शुरू भी हो जाएगा ताकि आपको परेशानी करंट अफेयर के लिए नहीं उठानी पड़े। बट मैं एक, एक चीज़ ज़रूर कहूँगी कि जो भी करंट अफेयर आपका यहाँ पे करवाया जाएगा उसको आपको पढ़ना ही है, लेकिन please stick to one newspaper also ताकि आपकी रीडिंग हैबिट स्ट्रांग हो पाए और वो मेंस में आपको मदद कर पाए। हालांकि जब मैं आपको करंट अफेयर करवाऊंगी तो मेंस के पॉइंट्स भी बताती हुई चलूंगी साथ में कि कौन से टॉपिक से मेंस का क्वेश्चन आ सकता है, उसमें हम देरी नहीं करेंगे, पर आपको अपने एंड से भी कोशिश जो है वो करते करते रहना है, क्योंकि इसी से हम बेहतर रिजल्ट जो है वो पुट कर सकते हैं, क्योंकि एफर्ट्स दोनों तरफ से डालने होंगे। ठीक है, पढ़ते रहिए, all the best, thank you very much.